Good morning everyone. So मैं अभी हूँ काठमांडू बस स्टैंड में और अब मेरा नेक्स्ट प्लान है माउंट एवरेस्ट बेस कैंप जाने का, but I am not sure मैं जा पाऊँगा कि नहीं या पहुँच पाऊँगा कि नहीं, बट मैं कोशिश पूरी करूँगा। सो, ये है काठमांडू बस स्टैंड, काफ़ी मॉडर्न टाइप है और उस तरफ बसें लगी हुई हैं। तो एक्चुअल में होता क्या है कि यहाँ से फ़्लाइट होती है डायरेक्ट लुकला की, अगर हमें माउंट एवरेस्ट बेस कैंप जाना है, बट फ़्लाइट जो है तो काफ़ी कॉस्टली होती है, around fifteen to twenty thousand होती है। इसलिए तो मुझे लाइक काफ़ी सारा पोर्शन मुझे ट्रैक करके जाना पड़ेगा और उससे पहले मुझे जाना पड़ेगा jiri. अब jiri जाने के लिए पहले यहाँ से बस पकड़नी पड़ेगी कोटेश्वर की, जो मैं अभी ढूंढ रहा हूँ। कोटेश्वर से भी डायरेक्ट बस मिली नहीं jiri की, तो अभी कहीं बीच में जा रहे हैं, वहाँ से jiri जाएंगे। हेलो एवरीवन, सो फाइनली मैं अभी jiri में हूँ। एक्चुअली चार पांच बसेस चेंज करनी पड़ी। नेशनली ऐसा होता नहीं है क्योंकि आपको काठमांडू से एक बस पकड़नी पड़ती है और उसके बाद एक और बस पकड़ के आप सीधा jiri पहुँच सकते हो। बट मेरे साथ ऐसा हुआ कि मुझे पांच बसेस पकड़नी पड़ी क्योंकि जो वो कह रहे थे कि आठ बजे से पहले वो बस मिलती है। सो, मैं अभी हूँ jiri में और मुझे एक फ्रेंड मिल गए हैं जिन्होंने मुझे होटल वगैरह दिला दिया है और मैं भी उन्हीं के साथ जा रहा हूँ। वो कैमरा पे आना नहीं चाहते हैं, इसलिए मैं उनको लाइक शूट नहीं करूँगा। सो, ये कुछ जगहें हैं जो यहाँ पे jiri में फेमस भी हैं और काफ़ी अच्छी भी हैं। और ये रास्ता, ये स्टेयर्स ही है मेनली, ये बुद्धिस्ट टेम्पल है।
Me myself, I am unknown about this place.
सो, यहाँ से ऊपर का रास्ता है जो अलग अलग जगह ले जाएगा हमें। Well good morning everyone. So सुबह के पौने सात बजे हुए हैं और मैं हूँ jiri में और बहुत ठंड भी है यहाँ पे फ़िलहाल। सो, बस अभी थोड़ा अब ब्रेकफास्ट वगैरह करता हूँ, पैर नहा लेता हूँ अगर गर्म पानी मिलता है तो, क्योंकि ठंडा पानी तो बहुत ज़्यादा ठंडा है। और मुझे उस तरफ से जाना है जो रास्ता वहाँ पे है पीछे वाला। अगर गाड़ी मिली तो ठीक है, बट मैंने सुना है कि गाड़ी सुबह तो मिलती नहीं है, दिन के एक बजे से शुरू होती है। सो let's see, अगर गाड़ी नहीं मिलती तो सीधा पैदल निकलना है। सो एक्चुअली जो मेरे मुझे फ्रेंड मिले थे उनके ही रिलेटिव का ही होटल है। सो, ये मुझे पड़ा है around six hundred Nepali rupees. So ये होटल था जहाँ मैं स्टे किया था एंड ये रास्ता है जहाँ से मुझे जाना है। सो, ये है शिवाय जाने का रास्ता और ये रहा jiri.
Well Shivay तक ये उन्नीस किलोमीटर का डिस्टेंस है एंड मे बी चार घंटे में कवर हो जाए अगर थोड़ा तेज़ चलता हूँ तो। अभी तक तो रास्ता ठीक था बट आगे रास्ता इस तरह से है रास्ता, क्योंकि वहाँ पे लिखा है वे टू शिवालय, आपको दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा अंधेरा वहाँ पे, बट एक्चुअल में रास्ता यहाँ पे ये वाला है। अभी किसी भैया ने मुझे बताया, सो अब इसी रास्ते जा रहा हूँ। एक्चुअली अभी एक और भैया मिले, उन्होंने कहा कि एक शॉर्टकट रास्ता वहाँ से भी है जहाँ पे वो मार्क लगा हुआ था। सो लाइक थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ मैं क्योंकि अलग लोग अलग रास्ता बता रहे हैं। तो मैं यही रास्ता फॉलो करूँगा क्योंकि ये वाला एक्चुअल में गाड़ियों का रास्ता भी है, तो मे भी कोई बस आ जाए या कोई लिफ्ट दे दे। वेल फ़िलहाल अभी ढलान के लिए रास्ता जा रहा है। वेल दो किलोमीटर के स्ट्रेच के बाद फिर से पेव्ड रोड है और रोड काफ़ी अच्छी है यहाँ पे फ़िलहाल। वेल फाइनली थोड़ी सी लिफ्ट मिल गई है। लाइक ये कह रहे हैं कि एक दो किलोमीटर आगे तक जाएंगे। सो, मैं इस गाड़ी के पीछे बैठा हूँ, काफ़ी मज़ा आ रहा है। वेल ये लिफ्ट दो किलोमीटर की नहीं थी, ये जस्ट नाइन हंड्रेड मीटर या एट हंड्रेड मीटर की लिफ्ट थी, बट ठीक है, टाइम भी बच गया और और थोड़ा आराम भी मिला। सो, अब ये इस तरह का कच्चा रास्ता है जिससे मैं जा रहा हूँ। सो, ये है शिवालय। वेल यहाँ से I guess right से bhandar का रास्ता है।
So Shivale तो क्रॉस हो गया एंड थैंकफुल उन भैया के लिए जिन्होंने मुझे यहाँ तक लिफ्ट दी। लाइक मैंने उन्हें पे करने की कोशिश की बट उन्होंने पैसे पकड़े नहीं। यहाँ पे क्या है कि मैंने काफ़ी सारे लोगों को लाइक से को कैमरा पे रिकॉर्ड करने से पहले उनसे पूछा कि क्या मैं उनको कैमरे में रिकॉर्ड कर सकता हूँ। सो मोस्टली लोगों ने मना किया, इसलिए मैं रिकॉर्ड भी लोगों को कम करता हूँ। सो, अब जा रहे हैं हम bhandar की ओर। वो सामने जो गाड़ी दिख रही है एक्चुअली मैं उसमें आया था। तो एक्चुअली अभी तक शिवालय से bhandar तक अभी तक सिर्फ पाँच किलोमीटर कवर किया है एंड पाँच किलोमीटर के लिए मैंने दो दो सौ रुपये पे किए, दो सौ नेपाली रुपीज़। लाइक एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जैसे जो लोग खुद की गाड़ी लेके आना चाहते हैं, एक्चुअली jiri तक around I guess sixty percent रास्ता पेव्ड नहीं और फोर्टी परसेंट रास्ता पेव्ड है। और एक ब्रिज था जहाँ तक मुझे लिफ्ट मिली थी, वहाँ तक पेव्ड रोड थी, उससे आगे काफ़ी ख़राब रोड थी। उससे आगे I guess nine kilometres थे और वहाँ पे अगर आपका फोर बाई फोर गाड़ी नहीं है तो लाइक तो काफ़ी डिफ़िकल्टी आएगी, लेकिन आप पहुँच सकते हैं शिवालय तक। शिवालय से आगे काफ़ी ये ख़राब रास्ता है। लाइक अगर बस बाइक है और आपको अच्छे से बाइक चलानी आती है तन कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें फोर व्हीलर की, तो फोर व्हीलर लेके अगर आप आ रहे हैं तो आपका यहाँ पे अभी तक जहाँ तक मैं चल रहा हूँ यहाँ तक फोर व्हीलर चल सकती है, बट वो लाइक फोर व्हील ड्राइव होनी चाहिए और थोड़ा मतलब कि ग्राउंड क्लियरेंस भी सही होनी चाहिए। और गूगल मैप का रास्ता तो यहाँ के लिए दिखा रहा है, बट मैं सोच रहा हूँ कि इस रास्ते चले जाऊँ क्योंकि मुझे मैप के अकॉर्डिंग लग रहा है, मैप पे रास्ता दिखा नहीं रहे, बट मैप के अकॉर्डिंग लग रहा है कि ये सीधा रास्ता है और ये पास वाला रास्ता है। हालांकि काफ़ी थोड़ा डरावना सा रास्ता है, कोई नहीं, मेरे पास स्टिक है। सो, ये इस तरह का रास्ता है। सो फाइनली मैं ऊपर आ गया शॉर्टकट से अब, बट मैं दोबारा शॉर्टकट नहीं लूँगा क्योंकि काफ़ी मुश्किल रास्ता था। ये देखिए, मुझे तो लास्ट पाँच मिनट से यही ढूंढ रहा था कि रास्ता कहाँ है ऊपर के लिए। लग रहा है जैसे गुलाब के छोटे फूल हैं, बट ये छोटे पाइन कौन है। bhandar पहुंचने से पहले मुझे एक लिफ्ट मिल गई और उसमें bhandar स्किप करके हम सीधा किंजा जा रहे हैं और एक ट्रक में जा रहा हूँ मैं। एक्चुअली वो नीचे है bhandar विलेज, रास्ता देखिए कैसा है।
तो ये कोई मंदिर है यहाँ पे, ये अच्छा लग रहा है। कोई टनल बन रहा है यहाँ पे। सो इस ट्रक में आया था मैं। ऐसी छोटी सी सिचुएशन है यहाँ पे कि ये रास्ता टोटली अलग है, ये कन्वेंशनल वे नहीं है जो लाइक जहाँ से लोग जाते हैं या जो मैप में दिया हुआ है, ये थोड़ा डिफरेंट रास्ता है। मैं अभी श्योर भी नहीं हूँ कि ये रास्ता है भी कि नहीं है, लेकिन अभी फ़िलहाल इस रास्ते से जाऊँगा मैं क्योंकि लाइक मैप के कंपास के अकॉर्डिंग यही सही रास्ता है। सो चलते हैं इसी रास्ते, कुछ ना कुछ तो मिलेगा ही। ये लोकल से पता किया मैंने, रास्ता तो यही है जुन बेसी जाने का। लाइक जन जुन बेसी से पहले लमजूरा आता है, लाइक दोनों ही काफ़ी दूर हैं। सो आज तो नहीं पहुंच पाऊँगा मैं। सो जो अब इन्होंने कहा कि थोड़ा आगे जाके बल्कि रहने का कुछ है, तो मैं आज वहीं रहूँगा। और मैंने थोड़ा बहुत रास्ता कवर कर लिया है। थोड़ी सी जो राइट वाली लगी इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी। एक्चुअली जब मैं बाइक पे जा रहा था उस टाइम पे थोड़ा सा झटका लगा था और वहाँ पे थोड़ी सी लगी थी, बाकी तो सब सही है। बेटर रहेगा कि मैं रेस्ट करूँ। हालांकि आज मैं उतना चला नहीं हूँ, मैं भी सेवन टू टेन किलोमीटर चलाऊँगा आज कुल मिला के, बट थोड़ी सी टांग में प्रॉब्लम हो गई है। और जगह का नाम शायद सोलू खम्बू है और ये आगे छोटा सा गांव है, देखते हैं इस आगे दूसरा गांव कहाँ पे है। एक्चुअली ये शॉर्टकट है जहाँ से मैं अभी जा रहा हूँ। इन्होंने बताया कि अगर दूसरे सड़क वाले रास्ते से जाएंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो इससे आगे एक और गांव है, देखते हैं वहाँ पे स्टे कर लूँगा मैं। और यहाँ पे मंदिर है कोई, और ये गांव था।
Actually Junbesi तो बहुत दूर है, बट आस पास में जो गांव है उसी में आज स्टे करूँगा। वेल, अभी टाइम हो रहा है पाँच के राउंड और मैंने थोड़ी सी हाइट और गेन करी है। अब शायद पास में कोई गांव है, वहाँ पे देखता हूँ अगर वहाँ पे स्टे करने का मिलता है तो। एक्चुअली बाकी तो कोई इशू नहीं है, बल्कि थकान उतनी नहीं है जितना एक्चुअली अपने के साइड के पीछे कुछ थोड़ा पेन हो रही है जब थोड़ा एलिवेशन है उस उस टाइम पे। सो, मैं आज यहाँ पे स्टे कर रहा हूँ और आज का डिनर भी यहीं होगा। सो, कल सुबह निकलता हूँ मैं अपने नेक्स्ट स्टॉप के लिए। बाकी रहने का around five hundred Nepali rupees है और खाने का टू हंड्रेड। सो ठीक है। सो अब मैं मिलता हूँ आपको कल सुबह। Bye bye.